यूपी में सियासी हलचल तेज़ है, विपक्ष भी अब लगातार एक्स पर पोस्ट कर रहा है। बात करने के लिए यूपी सरकार में कैबिनेट मंत्री संजय निषाद मौजूद हैं हमारे साथ। संजय जी, बहुत स्वागत है आपका। क्या लग रहा है सर, बहुत कई बीजेपी के नेता हैं, अभी कैंपियरगंज के विधायक उन्होंने भी बयान दे दिया है प्रशासन परेशान कर रहा है। सुनील भराला ट्वीट कर रहे हैं कि प्रदेश अध्यक्ष को इस्तीफा देना चाहिए। क्या कुछ चल रहा है? आप इतने मजबूत अलायंस पार्टनर हैं आप।
ये सब व्यक्तियों के बयान है, इनका व्यक्तिगत तौर पर बयान है, उससे राजनीति से कोई लेना देना नहीं होना। और जिसने बयान दिया है और किन परिप्रेक्ष्य में बयान दिया है उसका जवाब तो वही दे सकता है, उस पर हम लोग क्या कर सकते हैं। लेकिन आज के दिन में बेहतर नहीं होता तो आज प्रधानमंत्री तीसरे बार इतिहास थोड़ी रचते बैठते प्रधानमंत्री। बेहतर नहीं अगर होता हम लोगों का काम तो आज जनता दोबारा फिर Yogi को क्यों प्रधान मुख्यमंत्री बना, तो सब बेहतर है। एक दो मैंने कहा एक दो लोगों के अपने निजी उनके कोई मामले हो सकते हैं, लेकिन पहले ही बताया था कि ढेर सारे अधिकारी अच्छे काम करें तो सर्वोत्तम प्रदेश है, लेकिन एक दो कुछ अधिकारी ऐसे भी हैं कि अंदर से पिछली सरकारों से प्रेरित हैं, वो अपने हिसाब से काम करते रहते हैं। नहीं होते तो आज के दिन वो ऐसा काम करते हैं जो वोटर नाराज़ हो जाए, और वोटर नाराज़ हो जाएगा तो देख सकते हो कि 2021 में हमारे गोरखपुर में चुनाव हुआ था जिला पंचायत का, तो निषाद दो जीते, उनको हरा दिया। कागज मतलब वहाँ घोषणा हो गई, जब प्रमाण पत्र देना हुआ तो तीसरे नंबर का अपने संवर्ग की प्रत्याशी को, हाँ नहीं नहीं वो जिला पंचायत, हाँ इक्कीस वाले।
बाईस के विधानसभा चुनाव में, जिला इक्कीस वाला,
उसी तरीके से निषादों का मामला आरक्षण का, अरे जब माननीय मुख्यमंत्री जी मांग रहे हैं दिशा निर्देश दे दो आरजीआई से, registrar general census of India, तो आर दिशा निर्देश उत्तर प्रदेश सरकार मांग रही है। लिख रहे हो कि यहाँ केवल मल्ला मझवार है, लेकिन दिशा निर्देश यहाँ नहीं दे के पत्र को आगे बढ़ा दिया, कहाँ ना आरजी।
नहीं तो आखिर क्यों नहीं हो पा रहा निषादों का आरक्षण, कौन रोक रहा है?
ये ऐसे अधिकारी है ना कि हम दिशा निर्देश मांग रहे हैं कि आरजीआई हमें दिशा निर्देश दे कि हम जो है उस पर काम करें, और रिमाइंडर भी नहीं दे रहे हैं यहाँ से कि भाई दिशा निर्देश मांगा गया तत्काल, दो साल हो गया, उस पर क्या दिशा निर्देश। उस निश्चित रूप से ये मामले कुछ अधिकारी गुमराह कर देते हैं, और जिसके जो है चूँकि अधिकारी ही तय करेगा कि कौन कॉन्स्टिट्यूशनल है कौन अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में हम हैं, जब राष्ट्रपति नोटिफिकेशन कर दिया, हम अनुसूचित जाति की सूची में सूचीबद्ध हैं, यहाँ राज्यपाल ने हमें ओबीसी से निकाल दिया, तो अधिकारियों को इसमें निर्णय लेना चाहिए।
ये तो बड़ा मामला, आपने बात उठाई इस बारे में?
आज के दिन में अधिकारी जब दिशा निर्देश आप मांग लिए उत्तर प्रदेश सरकार, तो उसको पता ना कि उसको यहाँ फिर से मांगना चाहिए कि भाई दो दो या अठारह परसेंट आप
आपको निषाद पूरा वोट मिला है, आप निषाद पार्टी को, निषाद जो वोटर है उसको रिप्रेजेंट करते हैं उत्तर प्रदेश में, मोटे तौर पे कहा जाए, आपको कैबिनेट मिनिस्ट्री मिली है, आपने इस बात को मुख्यमंत्री तक पहुंचाया है क्या और उनका क्या जवाब आया?
हर जगह पहुँचा, हर जगह पहुंचाया। और चूंकि ये अधिकारी कह देते हैं कि दिल्ली का मामला है, भाई आरजीआई ने जब पत्र लिख दिया दिल्ली को तो यहाँ एक छुट्टी पा गया कि नहीं अब तो दिल्ली से होना है। वो अधिकारी आपस में तालमेल करते हैं कि कैसे ये वोटर नाराज हो जाए, जिससे कि डॉक्टर संजय के साथ छोड़ दें, भाजपा के साथ छोड़ दें, फिर उनका विपक्ष का फायदा हो जाए।
मतलब गुमराह करने वाली।
निश्चित रूप से ऐसे लोग पकड़े भी जा रहे हैं और उस पर कार्रवाई भी हो रही है।
क्योंकि अभी देखिए बुलडोजर वाली भी एक बड़ी चर्चा हुई कि लाल निशान लगे, मुख्यमंत्री ने फिर कहा कि किसने लाल लाल निशान लगाए, पता करवाइए किसने अराजकता फैलाई। पंतनगर की बात कर
मैंने बताया नहीं कि ऐसे बहुत है, गरीबों के मकान तोड़ दीजिए, नब्बे साल से वहाँ पड़ी है, मालिकाना हक तो दीजिए। ऐसे बहुत अधिकारी हैं कि जो सरकार को बदनाम करने में काम है। मैं आप, आप गोरखपुर की घटना बता दें, चकबंदी चल रही है और हमारे खुद के मामा की लड़की है और उसका एक, एक ज़मीन है, नक्शे छोटे हैं और कागज़ सही है, कब्जा भी सही है। दूसरी चकबंदी में उसे सही करना चाहिए। भाई नक्शा आदमी तो बनाता है, नक्शा तो अधिकारी बनाते हैं, छोटा था तो फिर बना देते बड़ा करके। तो कब्जा भी है, कागज़ भी है और हमारे यहाँ फ़ोन भी गया, बदले में उसको जाके दूसरे कब्जा करा दिया नाप कर। तो इसे नहीं, हमारे घर से फ़ोन गया था कि इसको देख लीजिएगा, तो सीओ ने कहा हम देख लेते हैं।
आपने वहाँ के एसपी को फ़ोन किया?
देखने के बहाना क्या हो गया कि उसको जाके नाप के दूसरे कब्जा करा दिया। तो ये क्या है, ये क्या चल रहा है? हम कह रहे हैं कि यही ऐसे
मतलब आपके वो बात नहीं सुन रहे तो फिर केशव प्रसाद मौर्य जब कहते हैं कि आपका दर्द हमारा दर्द है तो वो तो वही बात कर रहे हैं।
<laughs> तो सबका दर्द तो एक ही है ना, कुछ ही अधिकारी ऐसे हैं जो परेशान कर रखे हैं।
मतलब दर्द वही है जो छलक रहा है, चाहे कार्यकर्ता को, डिप्टी सीएम को या कैबिनेट मंत्री को।
नहीं, हम कह रहे हैं कि ऐसे लोगों को चिन्हित करना होगा कि जो अधिकारी अंदर से पिछली सरकारों के विचारधारा से प्रेरित हो और समय समय पर वो सरकार की मंशा के विरोध में काम करता हो, जनता की सेवा के भाव से नहीं काम करता हो, पार्टी के कार्यकर्ताओं को सम्मान न देता हो। क्योंकि सत्ता तो संग, सत्ता तो संग, पार्टी के संगठन से मिलती है और सत्ता सरकार चलाती है, तो संगठन के कार्यकर्ता की उम्मीद होती है कि सरकार हमारी है, हमें पूरा सम्मान मिलना चाहिए। अगर नहीं मिलता है तो, तो वो जो कार्यकर्ता है वो ये समझता है कि हमने जो सरकार बनाई है या सरकार में रहने वाले अधिकारी हैं वो
आपको लगता है इस सारी चीज़ों का असर उपचुनाव में पड़ सकता है? क्योंकि देखिए प्रॉब्लम ये है कि प्रशासन जब ज़मीनी आदमी जाएगा थाने जाएगा, जब कार्यकर्ता कैबिनेट मंत्री या डिप्टी सीएम की नहीं चल रही तो आम कार्यकर्ता या आम नेता, आम आदमी की कौन सुनेगा?
नहीं, हमको लगता है ढेर सारी चीज़ें दुरुस्त हो गई हैं। अभी डीजीपी का भी आज बयान आया कि नहीं, जितने भी जनप्रतिनिधि हैं उनको नज़रअंदाज नहीं करना है, और तो इससे पता चलता है कि अब, अब मामले देर से दूर, मतलब दूर हो रहे हैं। और आज के
आपको लगता है आपका आरक्षण वाला मामला जो है जिसको आप, आप आवाज़ उठा रहे हैं, जिसको लेकर काफ़ी समय से आप चर्चा कर रहे हैं जब से आप मंत्री बने,
निश्चित रूप से इस बात को तो मैं अभी हमेशा कह रहा हूँ कि कांग्रेस ने इसे टैकल नहीं किया और अति पिछड़ी जातियाँ जिनके हिस्से को उन्होंने भाई सामाजिक न्याय मंत्रालय कह रहा कि लेदरमैन अपनी संख्या से ज़्यादा छियासठ समूहों का हिस्सा खा रहा तेईस परसेंट में, मिल्कमैन अपना खा रहा, तो इन जातियों को हिस्सा कौन खिला रहा है? तो ये कांग्रेस ने ऐसा नहीं किया तो देखो अठारह परसेंट आबादी दूर हो गई, कांग्रेस की दशा है, सपा बसपा की दशा है। अगर भाजपा भी इसको टैकल नहीं करेगी तो निषाद क्यों रहेंगे इनके साथ? भाई इनका हिस्सा अगर लेदरमैन को आप खिलाओगे तो काहे रहेंगे? इसीलिए तो तीस परसेंट ऐसे निषाद वोटर हैं जो उदासीन थे, वोट ही नहीं डालने गए।
आपने कहा क्यों रहेंगे, अब तो ऑफर भी आ गया, अखिलेश ने ट्वीट किया मानसून ऑफर सौ लाई है, सरकार बनाई है।
ये तो चूंकि अखिल जो विपक्ष है, विपक्ष के पास बयानबाजी करना तो कुछ है नहीं। भ्रम भय लोगों को दिखाकर और आरक्षण का डर दिखाकर फर्जी वीडियो एडिट एडिट करके, तो ये चीज़ें अब लोग उससे भ्रम न है न, पर्दा पड़ जाए, उस मुद्दे को तरफ ध्यान न दें, इसलिए विपक्ष तरह तरह का बयानबाजी कर।
एक, एक ठीक है, बयानबाजी करें, एक पिक्चर अगर क्रिएट कीजिए, आप लगातार आवाज़ उठा रहे हैं आरक्षण की अपने, अगर आने वाले दो सालों में भी आपकी आवाज़ नहीं सुनी जाती है तो क्या संजय निषाद की पार्टी तलाशेगी ऐसी कोई जगह जहां उनकी बात पूरी हो मानी जाए?
देखो, सिग्नेचर और नेचर नहीं बदलता, तो ये दो चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो ये जो विपक्ष है वो इनके निषादों के साथ उनका नेचर का रवैया वही है, चाहे कांग्रेस रही हो चाहे उनके और लोग रहे हों। तो अगर उनको करना होता तो सड़सठ साल इनके पास लंबा समय था, अगर करना होता तो करते हैं। इन्हीं के रहते हुए ये काम हुआ। अगर करना होता तो सपा बसपा ने वोट लिया था, एक मुश्त सहयोग भी किया था और एक भाईचारा कमेटी भी बनाया था निषाद, लेकिन इन्होंने किया क्या कि नौ परसेंट, भाई बड़ा देखिए होता क्या है कि नौ परसेंट जब तक हम ओबीसी से काट के एससी में जोड़ेंगे नहीं तब तक ये मामला नहीं होगा, क्योंकि एससी के लोग विरोध करेंगे। और हमें ओबीसी से अगर हटेंगे तो हमारा हिस्सा वहाँ क्यों रहेगा? तो जो ओबीसी का हिस्सा खा रहा है वो काहे को उसमें से हिस्सा इधर एससी में भेजने की कोशिश करे।
बीजेपी के जो कैप
इसलिए उनका यह काम भाजपा ही कर सकती है, क्योंकि इतना बड़ा कलेजा वही दिखा सकती है। धारा तीन सौ सत्तर, राम मंदिर बनाना, महिलाओं को आरक्षण देना, गरीबों को दस परसेंट देना, ये बड़ा बड़ा मामला है। ये भाजपा ने किया है। तो निषाद भगवान राम के पार उतारने वाले हैं, तो हो सकता है कि भाजपा के मन में आज नहीं कल आएगी तो कि भाई निषाद हमारे एक नेचुरल अलायंस है, ये नेचुरल हमारे मतदाता हैं, भगवान राम के मित्र के वंशज हैं, ये ठोकर खा रहे हैं।
भाजपा के ही सर, भाजपा के ही कैपियरगंज के विधायक है, उन्होंने अभी आज बयान दिया है कि उनकी जान को खतरा है और वहां के पुलिस प्रशासन उनकी नहीं सुन रहा है।
नहीं, कुछ तो अधिकारी बदमाश ही हैं। हम लोग घर भर मिलके पार्टी मतलब काम करते हैं, तेरह किताबें लिखी और हमारे वजह से ग्यारह हारी हुई सीटें हमने ली थी, कभी भाजपा नहीं जीतती थी, और उसमें से नौ जीत, बड़े बड़े बदमाशों को हम लोग हराया है, बड़े बड़े लोग माफिया। तो उसके बदले हमारी सुरक्षा, हमारे घर की सुरक्षा हम लोगों को दी गई, या डॉक्टर संजय को दी गई, वाइफ और बच्चों को दी गई। लेकिन अगर मैं हार गया किसी कारण से तो इसका मतलब आप सुरक्षा छीन लेंगे। हाँ, अगर धमकी भी मिल रही जेल से मेरे बेटे विधायक को, तो उसका उसके बाद भी सुरक्षा बढ़ाई गई, तो कौन सा रिपोर्ट आ गया कि आपने सुरक्षा वापस ले लिया?
अच्छा,
अरे यार, धमकी के आधार पर आपने सुरक्षा दी थी, क्यों दे दिया? अगर वापस ही लेना था तो अगर हमें तो अगर नहीं करते हैं तो समय हमें भी सोचना पड़ेगा, मेरे बच्चे मेरे घर के लोग सुरक्षित नहीं रहेंगे। मैंने गृह सचिव से कहा, मैंने मुख्यमंत्री से भी कहा, तो मैं जब घर, घर के लोग नहीं सुरक्षित रहेंगे तो हम भी अपनी सुरक्षा वापस कर देंगे, अपने समाज से कहेंगे भाई हमारी सुरक्षा देते रहो, मैं भाजपा के साथ रहूँगा।
सोचेंगे क्या? आपने कहा कुछ सोचना,
निश्चित रूप से भाई, अब भाई देखो, अगर बच्चों की सुरक्षा, घर की सुरक्षा वापस लें तो इसके मतलब खुलेआम अपराधियों को आप जो है निमंत्रण दे रहे हैं ये अधिकारी।
मतलब निषाद वोटर कहीं और शिफ्ट हो सकता है,
नहीं, निषाद वोटर हमारे निषाद पार्टी बनाया, पार्टी में रहेगा।
पार्टी शिफ्ट हो सकती है।
भाई पार्टी कैसे शिफ्ट होगी भाजपा के साथ? मैंने बताया ना, जिनका नेचर ही नहीं है कि निषादों को सम्मान देना, तो जो सम्मान दे रहा उसके साथ रहेंगे।
मैं आपसे एक आखिरी सवाल, सुनील भराला हैं, बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं, उन्होंने कल एक्स पर पोस्ट किया है कि प्रदेश अध्यक्ष को इस्तीफा देना चाहिए।
अब उनका निजी बयान हो सकता है, हमें नहीं लगता कि प्रदेश अध्यक्ष की कोई गलती रही होगी, क्योंकि सभी लोगों ने मिलकर मदद की है, बहुत मेहनत की है। और नैरेटिव सेट का मामला नैरेटिव का मैक्सिमम है। नैरेटिव सेट करके उसको नैरेटिव को से वोट लेने में कामयाब हो गए। और हम लोग थोड़ा अति उत्साह में थे, हम लोग पिछले लगातार जीत रहे हैं तो सोचे कि उसी भाव में जीत जाएंगे, तो हम लोगों ने उस नैरेटिव का काउंटर रिपोर्ट करने के लिए कोई नहीं गया, इसकी वजह से हम लोग हार गए। उसमें किसी किसी व्यक्तिगत किसी को दोषी नहीं कहा जा सकता।
बहुत शुक्रिया सर बात करने के लिए। तो हमारे साथ यूपी कैबिनेट मंत्री संजय निषाद और साफ कहा है सोचने विचारने की ज़रूरत है इससे पहले कि देर हो जाए। कैमरामैन गौरव के साथ समर्थ श्रीवास्तव, लखनऊ, aaj tak.